पानी पूरी पानी के बताशे या गोल गपपे देखते ही मुँ में बस पानी आ जाता है और इन्हें बनाना भी काफी ट्रिकी होता है तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ पानी और पूरी बनाने की पूरी रेसिपी तो चलिए शुरू करते हैं मैं हूँ रह्मत और आपका स्वागत है मील और फील में पूरी बनाने के लिए हमने एक कप के हूँ का आटा लिया है और उसी कप से मिजर करके आधा कप मैंने सूजी लिया है और अब इसमें हम एक चुथाई चम्मच खाने वाला सोडा मिला देंगे सबको अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाएंगे और आटा गून लेंगे और हाँ पानी पूरी का आटा रोटी के आटे से काफी टाइट रहता है इस बात का भी ध्यान रखें इसलिए जितना हो सके उतना कम पानी यूज करना है जिस बोल से हमने आटा लिया था उस बोल का आधा ही हमने पानी इसमें यूज किया है चली अब इसे आदे घंटे के लिए रेस्ट करने देती है चली अब हम इसे दस मिनद तक फिर से अच्छे से गून लोते है यह देखिए अभी तूट जा रहा है हमें इसे तब तक गूनना है जब तक कि इसमें लोचना आ जाओ आटा जोड़ना शुरू हो गया है अब यह देखिए आटे में आव ऐसी लचक आव गई है अब यह आटा थोड़ी के लिए त्यार तो अब हम इसे बेलना शुरू करते है एक पेड़े को हम बेलेंगे और बाकी के आटे को हम गीले कपड़े से ढ़क कर रहते हैं चलिए अब हम इसे बेल लेते हैं हम यह रोटी से पतला मगर स्प्रिंग रोल की शीट से थोड़ा मोटा बेलना है यह देखें यह हो गया है अब हम पूरियां कट कर लेते हैं हमें इन्हें भी गीले कपड़े में रख लेना है ताकि इस पे पपड़ी ना जमें अगर पपड़ी जम गई तो फिर हमारी पूरियां फूलेंगी नहीं पूरी तलने में हमें फ्लेम का खास ख्याल रखना है क्यूंकि तेल हमें बहुत ज़्यादा गरम भी नी चाहिए और कम गरम भी नी चाहिए इसलिए टाइम टू टाइम हमें फ्लेम को मैनेज करना होगा ये देखिए ये पूरियां हो गई है और इसी तरह से बागी की पूरियां भी हम तर लेए पूरियां तो हो गई अब हम पानी की तैरी कर लेते हैं तो हमने यहां एक कप धन्या लिया है धन्या हमने उसकी डंडियों के साथ लिया है क्यूंकि उसकी डंडियों में भी काफी टेस्ट होता है और उसके बाद हमने आधा कप पुदीन लिया है चार से पांच हरी मिल्चिया लिए और थोड़ा सा अद रख लिए अब इसको आधा कप पानी डालके हम पीस लें यह देखिया हमारी चटनी तयार है अब हम इसे एक बड़े बॉल में डाल लेते हैं और उसी में हम लगभग आधा लिटर तक पानी डाल लें तो चलिए अब हम इसमें मसाले मिला लेते हैं काला नमक, धुना जीरा पाउडर, आम चूर, चाट मसाला, काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर चलिए अब हम इने पानी भी मिला लेते हैं यह देखिए इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है न, चलिए अब हम इसमें डेड़ निम्बू का रस भी मिला लेते हैं चलिए अब हम इसमें भूंदी डाल देते हैं और यह हमारा पानी तयार है तो चलिए अब हम फेलिंग की तेयारी कर लेते हैं उबले आलू को मैश करके हम उसमें काला नमक मिला लेंगे फिर उसमें उबले रिचने डाल देंगे इसके बाद हम प्याज मिला लेंगे, बारीक कटी हुई हम इसमें थोड़े सेव भी मिला लेते हैं और सब को अच्छे से मिला कर चलिए अब भूँखाना शुरू करते हैं हम इसे दही और मीठी जटनी से सब कर लेते हैं आप भी इसे जरूर ट्राइ करें तब तक के लिए खाते रहें, मस रहें